दोस्तों हाजना एक होर वीडियो रिपोर्ट लेके आज इस वीडियो रिपोर्ट देविच मैं गाल करांगा एक अजेहे बामत माकेदी जिसने की बहुत सी जिंदगियां बदल के राखती हैं वैसे ता मिलिटन्सी दे दूर देविच पंजाब देविच अजेहे बहुत बामब्लास्ट होए लेकिन मैं इक अजेहे बामत माकेदी गाल करांगा जो की लाया गया सी यनिकी इस बामब्लास्था टारगेट सी एक IPS अफसर पंजाब दे एक सिन्यर IPS अफसर जोकी उना दिना देपिटेशन होते हैं। चंडिगर देपिछ तेनाद सी। अफसर काफी बदनाम है तो उसी पहला जान दे होदे बारे सुमेद सिंग्सेनी। बदा और जानदा है एक आर बॉम तमाका बहुत प्रबावशाली होंदा है तकरीबन साड़े चार या पांच किलो आडी एक्स इस दे विच वरते आ गया होंदा है एक रिमोट कंट्रोल दे नाल चंडिगर ते सेक्टर स्तारा दी SBA, Building SBA, Headquarter अते केसी सिनेमा जो की होया करता सी उस दे विच एह हमला किता जानदा है इस समझा जानदा है एक रिमोट कंट्रोल ऑपरेटेड डिवाइस दे नाल एक दूर खड़ी हुई कार दे विच्चों उस कार जिसनों की इस सडक होते जिसोतों की सैनी दे कॉन्वाइ ने क्रॉस कारता है उसे वक्त डेटनेट इस ब्लास्ट नों कारता जानता है एक बहुत ही बड़ा तमाका होंदा है जिस बिच तकरीबन दो पुलस वाले जेड़े हैगे ने उमारे जानदे हैगे ने सुमेल सिंग सैनी दे परसनल सेक्यूरिटी आफिसर उना दे नाल तैनात एक साव इंस्पेक्टर होंदे ने लालू राम ते एक होर हैड कॉंस्टेबल जो कि उनारी नीजी सुरख्या दे बीच होंदे ने अमीन चंद इदोवादी मौत होंदी है ते तकरीबन दरजन तो वद जड़े लोग होंदे ने ओ इस पुरे बम तमाक के बिच फटड़ भ पुलस होनदे नाल दे लाल दे खाफ披टड होे सन लेकिन समेज सिंग सेनि जूंदे सन सबूते सन पीजे दे बीच उस वक्ट सुमेज सिंग सिंग ननों मिले नजीद सिंग पूला गुर्मित सिंग पिंकी आफ़े ने औस तो बाद सुमेज सिंग सि Gwen ए दोमा वादा बद पूरी अपरादिक साजिश दे विच उबर ने कुछ हफते या महीने बाद शुरू हूं देने लेकिन शुरूरती फेस दे विच इस बाम तमाके तो तकरीबन एक ड़िड़ हफता पहला सुमेज सिंग सेनी नूँ जड़िये तमकी आ रही है हूं दियाने ओ बबर खाल सा वल्लों आ रही है हूं दियाने कुछ ऐसे फोन भी सुमेज सिंग सेनी नूँ जो की डिरेक्ट आंदेने उना दिना दे विच लैंड लाइना हूं दियान सन तमाका है ओ बबर खालसा दा का रहा है क्योंकि तमकिया उसनों बबर खालसा वल लो डिरेक्ट तौरते मिल रही हो सन कुछ दिन पहला तक सो सुमेज सिंग से नी पीजे अस्पताल बे जदों परती होंदा है गुरमीज सिंग पिंकी या जी सिंग पूले वर गे लोग या सुमेज सिंग से नी खास जड़े अफसर उस दा हालचाल पुछन आ रहे होंदेने सुमेज सिंग से नी ऐस पर जो गुरमीज सिंग पिंकी द दे लोग तेनात होंदेने उना दी मौद दा बदला लेंदी काल कार रहा हूंदा है सो के एलेफ दा एक्षन बबर खाल सा होता है अट्रिब्यूट कारता गया हूंदा है अगले ही दिन जाके रोपड दे विच पिंड जटाना दे विच बबर खाल सादा जेडा एक खाल कू हूंदा है बलविंदर सिंग जटाना उस दे पूरे दे पूरे परिवार नू साड मुकाया उस वलनों जदो इस बमत माके दे बदले दी कारवाई दे रूप इच बबरा नू टारगेट करन दा टीचा खुद सुमेज सिंग सेनी दंदे ने उस तो बाद पूला जाके जटाना दे पेंडर विच ओवर डी वारदात नू कारदा है जो की दिल दहला दे न वाली कटना सी जिस विची तकरीबन चार जड़े बलविंदर जटाना दे परिवार दे जी जिस विच की ज़्यादातर महिलामा इन फैक्ट बहुत छोटे छोटे बच्चे महिलामा बज़ुर्ग महिलामा ओ शामलसन उना नू साड मुकाया गया पालस्तान लिबरेशन फोर्स दा काम सी नाकी बबर खाल सादा इस तो बाद पाल शुरू हों दी है देविंदर पाल सिंग पुलर दी ते उस देनाल ओदा तमाम लोका दी जिस विच की नवनीद सिंग कादियां गुरजंड सिंग बुच सिंग वाला दे होर जड़े साती ह हुं देने तो इसे दोरान सू मिल दी है इस किसम की लीड्स मिल देने जिस तहट की बलवन सिंग मुलतानी जोकी चंडिगर दे शिटको दे विचे की जूनियर इंजिनेर हुं देने चंडिगर विच यू काम कार दे ने महाली चरेन दे ने उना दे उत्तेवी शक दिस देने उना नूं गिरिफतार किता जानता है इस चीज दा पक्का यकीन सुमेज सिंग सेनी नूं हुनदा है कि उना उते हमला जड़ा कराया गया है और दिविंदर पाल सिंग पुलर दी इन्वाल्मेंट दे नाल होया है सो पुलर दे साथियां बल्वांत सिंग मुल्तानी मंजीत सिंग ते जस्परीत इंदर सिंग नूं चुकन कस्टड़ी विच लैंड तो इलावा ओ रामपुरा फूल अते दयालपुर पाई का बठिंडा जिले दे एदो पिंडा चो दिविंदर पाल पुलर दे पिता बल्वा की तशद्द दिती गई हुंदी है या उस दे नाल जो तका किता गया हुंदा है वदी की किती गई हुंदी है हलांकि सब लोग का नाल ही तका किता जानदा जिन्दानु इस फूरे केश दे विच सुमेह सिंग सैनियत उस दे पुलस असराने चो क्या हुंदा है लेकिन बलवा बिलवबत सिंग् मलतानी होना ते किती गै। बटाला दे बीच भी बताओर स्स्पी सुमेस सिंग सिनी ने काम किता हुंदा है बलवान सिंग मुलतानी दी जड़ी लाश हुंदी है या उस दी जड़ी बॉडी हुंदी है उस नूँ डिस्पोज आफ करन ली अपैरंटली जड़े ऐलिगेशन लग दे आ रहे है ने जो एक थियूरी चल दिया दी है इस तो बाद बलवान सिंग मुलतानी दे जड़े पिता जो कि आईये सफसर सन दर्शन सिंग मुलतानी उना वलनों एक हेबस कोर्पस भी उना दिना वीच लाईगी ग्यारा दिसंबर ते तेरा दिसंबर तो बाद लेकिन जड़ों चंडिगट पुलिस या पंजाब पुलिस इस पर्ष्ट कर दिन दी है क्योंकि कादियां तो जड़े बलवान सिंग दे पजण दी पूरी वारदात उत्ते भी के फायर नंबर 112 उत्ते रिजिस्टर किती जा पाज चुका है तो दो ते जड़ा केस है फॉर्मल जड़ा केस बादा सी और चंडिगट दे विच तेरा दिसंबर नो ही रिजिस्टर कार लिया गया सी जिना नो बीते साल 2002 दे विच फायर दे विच नामज़द भी किता गया लेकिन अजेहा नहीं है यह 1991 तो बाद बलवान सिंग मुलतानी दे पिता दर्शन मुलतानी होना ने उस हेबस कॉर्पस पेटिशन खारज होन तो बाद या उस जड़ी रिट सी जिस जो कामयाब नही हो पाई हाई कोड दे विच उस तो बाद कोश्या नहीं किती हैं बलवान सिंग मुलतानी दे पिता दर्शन सिंग मुलतानी नो अपने बेटे दे नाल हुई इस तशद्दत दे मुद्दे नो जागर करन दा दूसरा मौका दिसंबर 2006 विच आके मिलना होन दा है 15 साल दा वक हो चुके होंदे ने जिना विच एक होंदा है खुद देविंदर पाल सिंग पुलर जो की बात दे विच जर्मनी दे विच पाज के निकल गया सी लेकिन जर्मनी वलनों उसनों वापस पारत डिपोर्ट करता गया उत्ते उस दा जड़ा पलिटिकल असालन दा केस नहीं सी बहुत ही एक खतरनाक वारदात सी इस दे विच ही दिविंदर पाल सिंग पुलर ते उस दी ही खाड़कू जथी बंदी दा हत सी उस केस दे विच उसनों सजाय मौत जड़ी है और सुनाई जा चुकी होंदी है सो जड़ों 2006 दिसंबर दे विच सुमेज सिंग सैनी बांबलास्ट वाला केस चंडिगर अदालत दे विच उस दा फैसला जड़ों अदालत कार दिया है उस दे विच दे विच दिविंदर पाल सिंग पुलर ते तमाम होर दो होर लोग होंदेने उस तो इलावा जाद की जो भी एविडेंस पुलिस ने सुमेज सिंग सैनी बांबलास्ट तमाके विच कठा किता होंदा है उसनों ना काफी मन्या जानदा है एतनों दास दे वी उस बांबलास्ट तमाके दे विच चंडिगर पुलिस ते तफ्तीश ए अजंसी ते हात कुछ भी नहीं लाग पाया एक कार सी उस दे विच RDX ते कुछ सौ मीटर दी दूरी होते एक रिमोट कंट्रोल दी एक डिवाइस है बस एक कुछ चीजां लाग दियाने ए समझ भी चांदा है भी एक पियार मैता नादा एक शक्स होंदा है जिसने इस गड़ी नों एक प्रिंस नादे एक जड़ा कार दीलर होंदा है उस दे जरीए किस नों वेच्या होंदा है लेकिने सारी जरी कड़ियां ते लिंक होंदेने ना दविंदर पाल सिंग पुलर ना जुड़ देने ना ही होर लोग जो कि इस दे विच नामजद होंदेने ते गिरफतार हो चुके होंदेने आपील नो भी खारज करदेने आपील नो भी खारज करदेने हाई कोट महसूस करदागी हेट लिए इदालत ने अपनी ज़ेडी सही माइंड दी अपिलिकेशन करदे होया इस केश देविच ना काफी सबूतना दे रोशनी देविच उजडे सारे लोग हां दिविंदर पाल सिंग पुलर समेत उना नूँ बरी किता है सो हाई कोड दा फैसला भी हेटली अदालत दी ही लीग दे विच होंदा है लेकिन पांच मही दे इस फैसले तो बाद एक बहुत ही अजीब जी चीज होंदी है जिस्टिस महताब सिंग जिना ने इस केस नो खारज किता होंदा है यानि कि उस चंडीगर्ड पर प्रशासन दी अपील नो खारज किता होंदा है तकरीबन वी दिन बाद ही उस केस दा तेंसो चौनती नंबर एफाई आर यानि कि सुवेश सिंग सैनी होते होए कार बम तो माके दे केस दी फाईल नो दुबारा सू मोटो नोटिस लेके उस नो दुबारा खोलन देने इस वक्त जड़े जज है गेने जस्टिस महताब सिंगिल उनना ना नाम है स्पेसिफिकली इस वास्ते ले रहे हैं क्योंकि उनना दी पूमिका थोड़ी जी एहम है गी है उनना वोलने केस देनों सुव मोटो देता हुड़ते है यानि खुद बखुद अदालत वननों खोल ले जान दा है ते उस पिछ जड़े होर पगोड़े लोग सानी यानि कि तिन लोग था इस केस दे विच अदालत ने बरी कारते है दिबंदर पाल सिंग उल्डर समेथ लेगिन पांच लोग होर होंदे ने उना दी स्टेटस रिपोर्ट जड़ी है और चंडिगड़ पुलिस तो मंगी जान दी है उस दे विच चंडिगड़ पुलिस फिर इस पष्ट कर दिये भी एना विचों कई लोग जड़े हैगे ने नवनीत कादिया दा जड़ा है 1993 दे विच एंकाउंटर हो चुका सी उसते लावा गुरजण सिंग बुद सिंग वाला मारा जा चुका सी तो होर भी कुछ लोग हैगे ने पगोड़े हैगे ने एक मनमोन जीत सिंग नादा बंदा होंदा जो की बात दे विच आई बिम जाके अमेरिका दे विच सैटल हो चुका हंदा रह रहा होंदा है ज़े जानकारी है चंडिगट पुलिस साजे कार दी है जिस तो बात की जस्टिस महताव सिंग गिल दी जडी अदालत है इस केस नोगे तोर दी है नोटिस दन दी है थे चंडिगट पुलिस नो एक S.I.T. बनाननों केंदी है इस मामले देबिच होर जड़ी भी investigation बाच दिया है या जड़े होर accused बाच दिया है या जड़े होर accused बाच दिया है उना दी पाल कर ली आखिर देबिच स्तिथी ऐसी आजान दिया है भी महताव सिंग गिल होना ने जड़ान की इस F.A.I.A. number 34 चौन्ती यानि कि सुमेज सिंग से नहीं होते ही इस बंतमाके थे उस दे विच नाम जड़े जड़े लोग जो कि पगोड़े ने गायब ने या फिर मार चुके ने उनना दी पूरी जानकारी वेरवा या उस दी तफ्तीश दा स्टैटस मंगया हुंदा है उनना वनों इस थोड़ी ज़ादा हुंदिया है इसे दोरान दो-तिन होर कटनामा ऐसी हां हुंदिया ने जो कि थोड़ा जाए इस पूरी जान्ज नू शाक्दे के रे विच भी लेंदी है ते अदालत दी मंशानों भी शाक्दे के रे विच लेंदी है लेकिन नेवर दलेस ए सच्चाई तक तथा तक पहुंचन दी जरूरी गला बाता भी सन इही हो समा हुंदा जदों की बलवान सिंग मुलतानी दे पिता दर्शन सिंग मुलतानी जड़े है के ने दो हजार सत तो बात जदों इस पूरे मामलदे विच सीबे जांज बठाई जान दी है उस वक्त एको फ्रेश मिसलिनी से एप्लिकेशन हाई कोर्ट विच पादन देने दूसरे पास से दिविंदर पाल सिंग पुल्लर बलनों भी एक एप्लिकेशन जड़ी है कोर्ट विच पाती गई हुंदी है क्योंकि दिविंदर पाल सिंग पुल्लर पिता जड़े बल्वन पुल्लर हुंदेने ते कुल्तार पुल्लर हुंदेने उना दे रिष्टेदारां दा भी कुछ अता-पता नहीं हुंदा उना नो भी उसी तरीक के नाल कस्टोडियल टॉर्चर दिता गया हो सकता है या उना दी शरीर या बॉडीज नो भी खुर्द-बुर्द किता गया हो सकता है देविंदर पाल सिंग पुलर जो की जेल भी छुनता है डेथ रहोते हुनता है ओव एक मिसलेनी से अप्लिकेशन फाइल कारदा है ते दूसरे पास से हो बलवन सिंग मुलतानी देपिता दर्शन सिंग मुलतानी भी के अप्लिकेशन फाइल करदेने इस सारी चीजां कलब हो जान दियाने इना अप्लिकेशन देविच चीबिए नो हिदायत जस्टिस महताब सिंग गिल दी अदालत वालो दिती जान दी है सीबिय नो क्या जान दाए भी आजएड़ा बलवन सिंग मुलतानी दा केस है इस वल भी त्यान दितता जाए ते आजएड़ा देविदर पाल सिंग पुलर होना दी अप्लिकेशन है इसनो भी सीबिय अपने रडार ते रखे सो सीबिय जदो मामले दी जांज कर दी है कई विटनेसेज नो एग्जामिन कर दी है जुलाई 2008 जान दा है ते जुलाई 2008 बेची के एफ़ईया रिजिस्टर कर दी है सीबिय जिस दे बिच की नामजद किता जान दा है सुमेज सिंग सैनी नो बलवन सिंग मुलतानी नो अगवा करे किते के जान दे मामले या उना दी लाश नो कथत तौरते खुर्द बूर्द किते जान दे जेडे खर्चे उना दे पिता दर्शन सिंग मुलतानी वल्लो जटाए गए हुंदे ने उना दे बेस होते, या उना चीजानों अपने विटनेस्स दे जरी या अपने पलनों कठा किते गए, एविडन्स दे अदार होते, माप दें होया, गेज का दें होया, CBA ने का F.I.R रिजिस्टर कर ली हुंदी है, हुंत उसी बहुत चंगी तरह ना समझ चुके होंगे कि ओह ही 304 नंबर F.I.R जिए तहत की सुमे सिंग सैनी उत्ते एक बम तमाका हुंदा है, उसनों हमले चमारंदी कोशिच किती गई हुंदी है, ओही जड़ा मुकदमा है, अदार बांच चुका हुंदा है, सुमे सिंग सैनी खिलाफ एक CBA जांच ते उस तो बात दर्ज किते गई एक होर F.I.R दा, यानि की एक वकरी F.I.R जो की सुमे सिंग सैनी उत्ते हुन दर्ज कार चुकी हुंदी है, CBA, परताल शुरू हो चुकी हुंदी है, लेकिन सुमे सिंग सैनी इस वक्त पंजाब विजलिंस दा डिरेक्टर हुंदा है, 2008 दी गाल है, परकास सिंग बादल, स सर एकाम कार सकदा सी, सो पंजाब सरकार नो काफी तकलीफ हुन दी है, पंजाब सरकार इस केस दे खिलाफ सुप्रीम कोर्ड दे विच एक अरजी, एक special repetition दार कर दें दी है, सो महताब सिंग गिल, जस्टिस महताब सिंग गिल होना दे, इस फैसले दे खिलाफ सुप्रीम कोर जाके पंजाब सरकार एक बार दोबारा खड़ी हो चुकी होंदी है सुमेज सिंग सेनी दे पाक वियों थे खड़ा होंदा है सुप्रीम कोड इस पूरे मामले नो कोखता है ते इस दे बीच जिड़े पंजाब अते हरेना हाई कोड दे जस्टिस महताब सिंग गिल है जाच नो करन वाले अफसर जड़े सान सुमेज सिंग सेनी सान सो बेशक बलवन सिंग मुलतान नी या होर इस ना जड़े हो तमाम मुकदमे उना दा फॉलॉप जरूरी सी लेकिन इस केज दे बीच जड़े उत्ते हैं जड़े पंजा दी सवाल खाड़ा हो जंता है यानि कि उप्पील यूटी अड्मिस्टेशन ली जिस विच की सुमेज सिंग सेनी दे उत्ते हुए बाम तमा के दे फैसले दे बीच जड़े बरी किते गए से देविंदर पाल सिंग पूल दरते होर उना नू अफोल्ड भी महताव सिंग गिल्दी दालब ने किता थे बाद देविच सुमोटो नोटिस भी दिन बाद लेके उस पूरे केस देविच एक नमा केस खोलके CBA तो एक FIR भी रिजिस्टरिक तरिकेनल कराती सो जस्टिस महताव सिंग गिल्दी इस पूमिका दे कारण या जड़ा शक्त संसा ओना दे इस केस देविच इंटरस्ट लेंद दे संदर विच सुप्रीम कोर्ट ने अपने ओर्डर विच दर्ज गिता उस तो बाद इस पूरे केस देविच FIR जड़ी सी CBA नो दर्ज गिती क तो सुमेज सिंग सैनी 2008 दे विच उस कडिकी विच निकल ए जिस दे विच की ओशनू जस्टिस महताव सिंग गिल्द या फिर हाई कोट ने उलजा अलया सी तो आखिरी जड़ी उमीद रहन दी सी दर्शन सिंग मुलतानी दे पिता दी या फिर होर उना लोकानी जो की इस पूरे कटना करम दे विच उस तशदद दा शिकार होए सुमेज सिंग सैनी वर गे अफसरा कुरूर अफसरा दी उस वदिकी दा उना लिए कोई मौका ही होर नहीं पैदा होया दो हजार आठ तो बाद दो हजार पंदरा दे विच दर्शन सिंग मुलतानी होना दी मौत हो जानती है इना बारा तेना साल इस मुकदमेदा कुछ नहीं होंदा उस तो बाद जदों कैप्टन अमरिंदर सिंधी सरकार 2017 भी चानती है उस सरकार दे वी नोविंदर मुलतानी उना दी शिकायत उते एक एफ़ाया जड़ी 77 नंबर मतौर थाना है मुहालीदा उस विच दर्श कर ली जान दी है थे सुमेद सिंग सेनी नो नामज़त कर लिया जान दा है सो ताजा जड़ी F.I.R. है और 2000 V. दे विच रिजिस्टर किती गई है मैं तो नो दस्यवी 2006-2007 विच एक मौका पैदा हो ऐसी लेकिन अदालत दे जड़े जज़ दे उते सवाल खड़े हो गए सुमेद सिंग सेनी बच निकलिया लेकिन उस तो बाद कोई परसू करन वाला कुछ ऐसे मैं पहला जिकर कार चुका है परतिंदर सिंग चाहल या कुछ होर ऐसे लोग भी रहे जिना दे खिलाफ सुमेद सिंग सेनी दे समया दे विच तशदतां काफी होई हैं सो जाहरी तोर भी कुछ ना कुछ इंटरस्ट रहा होएगा भी ओक केसा नो दुबारा चु हो चुकी है लेकिन ज़रूर तैह भी एना केसा दे विच सुमेद सिंग सेनी एक तो बाद एक जड़ी है ओ रहत लेंद दे विच काम्याब रहा है जिए कि आपा पहलना भी कई वीडियो दे विच सिकर किता है तो अपा पूरे इस कटना कर नो स्टडी किता ओस बामतमा के जिसने की कई जिंदगियां वजल देती है तो उसी सोचो जटाना जड़ा बलविंदर जटाना सी उस दे परिवार ज़स दे की चार-पंच जियानों जूदे अजीज सिंग पूले ने साड़ता बलवान सिंग मुलतानी दे अपा गाल कार लिये जो की जूनियर इंजिनियर होंदा है यानि क्योंने कुछ ऐसे लोकों नों पना दिती हो सक दिये जो क्यों दे कौल आये होंगे ठेरे होंगे जो मैं खाड़कू किसी कौल गए वार्दात करन तो पहला या बाद दे विच रुके सो ओ ज्यादा तर केस जड़े सी कामजाग दा शायद केस सी जो की रिजिस्टर किता गया सो डिरेक्ली इस बामत माके दे विचे बलवन सिंग मुलतानी दा किड़ा का पूमिका सी ए ता इस्टैबलिश होई नहीं पाई क्योंकि इस बामत माके दे विचे देविंदर पाल सिंग पूलर वर गया दी पूमिका तै नहीं हो पाई अदालत ने चंडीगर दी अदालत ने देविंदर पाल सिंग पूलर नो भी उस बामत माके दे विचे साल 2006 दे विचे बरी करता सी सो उना हलातना दे विचे किस तरीके ना बलवंद सिंग मुलताने नूँ चाक के उसनों टॉर्चर किता गया या फिर उसनों मार मुकाया गया जिस दागी हले कोई सबूत नहीं है क्योंकि खासियत तैना अब सनादी या पुलस दे काम करूं दे हथकंडा होई होया करता सी भी लाश जड़ी है अच तक नहीं मिली उना नू बठिंडा दी का दालत वलो शैद साल 2016 या स्तारा दे विचे उना दी पुरी जड़ी मौत है उसनों मान ला गया निकि सिविल डेथ उसनों करार देता गया सी जो कि अकसर कई केसां दे विच नहीं होंदा क्योंकि उना दे प् 26 साल भी जानतों बाद भी लाश्चान नहीं सन मिलिया तो एक कुछ होया पंजाब दे विच ते सुमेह सिंग सैनी दे अपने खिलाफ होया ओ कार बामतमा का एक होर केस दे विच तबदील हो गया सी जए जस्टिस महताब सिंग गिल उत्ते उमुला ना उख्ठिया हूं लि 27 नो हिदायत देती बिलवन सिंग मुलतानी नो भी कंसिडर करो सीवे ने अपना काम कारता सी क्योंकि सीवे ने अपने जिनने भी सबूत सबात सी कठे करके ही हो एफ फाइयार जड़ी सी ओ दर्ज किती सी लेकिं सीवे दी जड़ी एफ फाइयार नो कौश करवान दे विच सुमे सिंग सेनी नो बचवान दे विच एक वार फिर ततकाली बादल सरकार दी जड़ी पूमी का है वो फिर उजागर हुन दी है इस केस तो उबर के सामने आं दी है सो बहुत से अजी है केस जड़े विच रैजन देने वड़ी एंगलना ता अपना सारे भेद भी आच की होया नहीं होया उते पामे सबूत होवे ना होवे गालबाद कोई ओड़ी वड़ी होवे या ना होवे बहुत रोड़ रपा पैजन दा है लेकिन एक क्रिस्टल क्लियर केसिज ने जित्ते की सरकारा ने सुमेज सिंग सेनी दे पिछे खड़े होके उसनों बचाया एगाल फैक्ट है भी महताब सेंगेल जड़े ज़ाज सीगे उना दी जड़ी पुमिका या उना दा जड़ा कंड़क्ट रहा है उस उते सवाल खड़े हुंदे रहने ते उस कारण ही एक केस जड़ा है वो शायद गिर भी गया लेकिन फिर जे आपा दूसरे पक्खों वेखिये ता शायद उना दी वज़ानाल ही एक केस दोजार चेस साथ ते आठ विच दुवारा रिवाइब भी होया सी तो वी एक आस्पेक्ट है देखन या समझन या कोखन वाला लेकिन उमीद करांगे इस केस नो समझन दे विच इस दिन आल जुड़ियां हुए हैं जिडियां कडियां सी उननों तुसी काफी हद तक समझ पाया हूंगे काफी महत्तपूरण केस सी इस चीज दी चर्चा काठ हुई है इस केस दे वारे जानकारी पबलिक डोमें दे विच काठा है लेकिन है काफी एहम केस सी जिसनों की ब बचन विच कामयाब भी रहा तो आणवाले दिना दे विच मैं कोशिश करांगा देविंदर पाल सिंग पुलर या कुछ होर जड़े वड़ियां वारदाता हुए जिस विच की कांगरस दे यूथ कांगरस दे दफ्तर दे भार एक बहुत वड़ा बंतमाका हुए ऐसी उस क इसनों एक्जामिन करन दी कोशिश करांगे क्योंकि बहुत लंबा चोड़ा सिलसला चलया उस तो बाद अदालता दे विच उस सजा नों काट करवान या माफ करान दे नजर ये तो दिबंदर पाल सिंग पुलर जो की कई साल जड़ा सी डेथ रहा प्रेजिडेंट वनों भ अगली रिपोर्ट दे विच इंकॉर्पोरेट करन दी कोशिश करांगा फिलहाल इजासला ना बहुत वात तानवाद रितेश लख्यान प्लाग नल बने रो